Hello everyone and welcome back to SEEKHSHA. So guys, social security welfare schemes discuss कर रहे हैं। ओके, एक स्कीम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं और बार बार बोल रहा हूँ उस प्लेलिस्ट के अंदर जितनी वीडियोस हैं Social Security इन इंडिया के अंदर, ट्रांसजेंडर एक्ट और अराउंड 17-18 वीडियोस आपको उसके अंदर और, अ, मिलेंगी अलग-अलग टॉपिक्स के ऊपर, तो वो सारी की सारी वीडियोस आपके लिए रेलिवेंट हैं। दो वीडियोस वो पिछले साल बनाई थी बट एग्जाम के लिए वो रेलिवेंट है, तो उन सारी वीडियोस को भी ज़रूर देखना। Okay, and social security welfare schemes discuss करेंगे। जो स्कीम हमने अब डिस्कस करनी है that is your national pension scheme for traders and self employed persons. Again very important. EPFC, EPFO, APFC, AOEO जो भी एग्जाम्स आप दोगे बहुत इंपॉर्टेंट है। और जो बच्चे मेरे साथ आरबीआई और नाबार्ड के जुड़े हुए हैं, मैं उनके लिए भी बता दूं कि ये आरबीआई ग्रेड बी और नाबार्ड ग्रेड ए में जो Social Security वाला कंपोनेंट होता है ना, उसके अंदर भी ये स्कीम्स बहुत इंपॉर्टेंट है। तो जितनी ये Social Security की, अ, प्लेलिस्ट के अंदर वीडियोस हैं, ये आप, अ, नाबार्ड और आरबीआई वाले बच्चों के लिए भी इंपॉर्टेंट है, वो भी इसको जरूर कवर करें। तो सबसे पहले तो अगेन इस स्कीम के बारे में जान लेते हैं। तो बेटा national pension scheme for traders and self employed persons योजना, इसको प्रधानमंत्री लघु व्यापारी मानधन योजना भी बोला जाता है। तो दोनों नाम आपको पता होने चाहिए। अब मैं आपको national pension scheme for traders and self employed person से सारा पढ़ा दूं। पेपर के अंदर वो क्वेश्चन में मेंशन करे प्रधानमंत्री लघु व्यापारी मानधन योजना, आप वहां पर जाकर के अपना सर खुजाने लगो कि सर ने तो हमें ऐसी कोई स्कीम बताई नहीं थी, ठीक है। तो इसीलिए यहाँ पर दोनों नाम आपको याद होने चाहिए क्योंकि क्वेश्चन में वो दोनों में से कोई भी नाम यूज कर सकता है। ये जो स्कीम है स्पेशली है शॉपकीपर्स के लिए, जो सेल्फ एम्प्लॉयड, अ, पर्सन है, स्मॉल, अ, स्केल के ऊपर जो काम कर रहे हैं, उनके लिए ये बेसिकली स्कीम है। और इस स्कीम के अंदर भी हम पेंशन प्रोवाइड करने की बात कर रहे हैं कि मिनिमम तीन हजार रुपए की पेंशन मिले आफ्टर the age of sixty, जैसे रिटायरमेंट के बाद जो बेनिफिट रहेगा। Again voluntary and contribution based scheme है, कोई जबरदस्ती नहीं है ज्वाइन करने के लिए, आप चाहो तो कर सकते हो, ना चाहो तो मत करो। कंट्रीब्यूशन बेस्ड का क्या मतलब हो गया कि इसमें कंट्रीब्यूशन जो है, अ, जो बेनिफिशियरी है उसका भी रहेगा और सरकार भी इसके अंदर कंट्रीब्यूट करेगी। सेंट्रल सेक्टर स्कीम है और मिनिस्ट्री ऑफ लेबर के अंडर ही ये स्कीम आती है। कंट्रीब्यूशन पचपन से दो सौ रुपए का होगा, वो डिपेंड करेगा एक इंडिविजुअल पे और साथ ही साथ एंट्री एज पे, ठीक है। एंट्री एज जो है इसकी 18 टू 40, अ, इयर्स की है, वो अभी मैं आपको एलिजिबिलिटी के अंदर भी दिखाऊंगा। तो बेसिकली तीन हजार रुपये एश्योर्ड देने हैं। तो जिस एज ग्रुप में आप एंटर करोगे, अगर आप अट्ठारह में एंटर करोगे तो आपकी जो मंथली कंट्रीब्यूशन होगी वो क्या आपका पचपन रुपए हो। अगर आप तीस साल की उम्र में एंटर करोगे तो हो सकता है कि वो सौ रुपए हो। वो डिपेंड करेगा कि आप किस एज में, अ, एंटर कर रहे हो। दो हज़ार उन्नीस के अंदर ये स्कीम जो है लागू हुई थी।
एलिजिबिलिटी की बात करें तो व्यापारी जो लोग हैं वो इसके अंदर एलिजिबल हैं, सेल्फ एम्प्लॉयड होने चाहिए, ठीक है। शॉप ओनर्स हो सकते हैं, retail trader, rice mill owner, oil mill owner, workshop owner, commission agent, real estate का कोई ब्रोकर, स्मॉल होटल का कोई ओनर, ठीक है। तो ये सब इसके लिए एलिजिबल है। 18 से 40 साल की उम्र के बीच में आप इसको ज्वाइन कर सकते हो। एनुअल टर्नओवर जो है वो डेढ़ करोड़ से ज्यादा नहीं होना चाहिए। ये जो सेल्फ एम्प्लॉयड हमने यहाँ पर लिखे हैं ना कि शॉप ओनर ओनर हो सकता है या रिटेल ट्रेडर, तो किसी का भी एनुअल टर्नओवर डेढ़ करोड़ से ज्यादा नहीं होना चाहिए। अगर आपका एनुअल टर्नओवर या इन व्यापारियों में से किसी का एनुअल टर्नओवर जो है वो डेढ़ करोड़ से ज्यादा का है तो वो इस स्कीम के लिए एलिजिबल नहीं है, ठीक है। और ये सेल्फ डिक्लेरेशन के ऊपर ही सरकार बोल रही है कि आप सेल्फ डिक्लेरेशन दे दो कि आपका डेढ़ करोड़ से कम है तो आप इस स्कीम के लिए एलिजिबल हो, ठीक है। और अगर आपका 40 लाख से ऊपर का टर्नओवर है तो आपको जीएसटी नंबर चाहिए होगा, नहीं तो अगर आपका 40 लाख से भी नीचे का है टर्नओवर तो आपको जीएसटी नंबर भी नहीं चाहिए। सेविंग बैंक अकाउंट होना चाहिए उस पर्टिकुलर पर्सन का और आधार नंबर होना चाहिए। कौन कौन एलिजिबल नहीं है इस स्कीम को ज्वाइन करने के लिए? अगर ऑलरेडी कोई नेशनल पेंशन स्कीम के अंडर कवर्ड है या employee state insurance corporation scheme के अंडर कवर्ड है या एम्प्लॉइज प्रोविडेंट फंड स्कीम के अंडर कवर्ड है, ठीक है जी, तो ये ऑलरेडी जो कवर्ड लोग हैं ये इस स्कीम को ज्वाइन नहीं कर सकते। अब if the person is an income tax assessee, अगर वो इनकम टैक्स ब्रैकेट के अंदर आता है then also you can not join this particular scheme. तो ये आपको याद रखने हैं, ये सारे के सारे पॉइंट्स डायरेक्टली वो क्वेश्चन के अंदर पूछेगा। बेनिफिट्स की बात करें तो 60 के बाद मिनिमम 3000 के शॉर्ट पेंशन मिलेगी, ये तो मैं आपको बता ही चुका हूं। दूसरा, अगर फॉर एग्जांपल कोई काम कर रहा है, ठीक है, और 60 साल की उम्र से पहले उसको कोई डिसेबिलिटी आ जाती है, परमानेंट डिसेबिलिटी आ जाती है, तो वो काम नहीं कर पाएगा बेचारा, काम नहीं कर पाएगा तो जाहिर सी बात है कि वो अपनी प्रीमियम कैसे पे करेगा, ठीक है, जो कंट्रीब्यूशन है वो कैसे पे करेगा। तो इसके अंदर सरकार क्या कहती है कि ऐसे केस में अगर बेनिफिशियरी को परमानेंट डिसेबिलिटी आ जाती है 60 साल की उम्र से पहले, तो उस केस में दो चीजें हो सकती है। उसका जो स्पाउस है, उसकी बीवी अगर बेनिफिशियरी इज अ मेल और उसका हस्बैंड अगर बेनिफिशियरी इज अ फीमेल, तो स्पाउस क्या कर सकता है, वो कंटिन्यू कर सकता है स्कीम को। स्पाउस को क्या हमने परमिशन दिया कि भाई तू स्कीम को कंटिन्यू कर ले, ठीक है, लेकिन उस स्कीम को कंटिन्यू करने के लिए तेरे को क्या करना पड़ेगा कि जो पेंशन या जो कंट्रीब्यूशन पहले बेनिफिशियरी दे रहा था अब वो कंट्रीब्यूशन तू पे करता रहे। दूसरी चीज तू क्या कर सकता है, दूसरी चीज तू ये कर सकता है कि अगर तेरे को लगता है कि नहीं यार मेरे को ये स्कीम भी नहीं कंट्रीब्यूट कंटिन्यू करनी है, तो तू उस स्कीम से एग्जिट कर जा, और उस स्कीम से एग्जिट करेगा तो जितना पैसा अभी तक इकट्ठा हुआ है उस स्कीम के अंदर तो वो तेरे को हम दे देंगे और साथ के साथ उसके ऊपर तेरे को इंटरेस्ट भी मिल जाएगा। तो ये दो चीजें हैं। अगर पेंशन के टाइम पर यानी कि 60 इयर्स की एज के बाद जो सब्सक्राइबर है वो डेथ हो जाती है, उसकी जो बेनिफिशियरी है उसकी डेथ हो जाती है, तो स्पाउस को पेंशन मिलती रहेगी, लेकिन स्पाउस को पेंशन जो है वो 50% ही मिलेगी, तो मतलब कि 3000 का 1500 ही मिलेगा। ठीक है जी। So these are the important points for this particular scheme. Again छोटी सी वीडियो में पॉइंट्स कवर हो गए। इसी तरीके से स्कीम्स की एक एक स्कीम की देखो, अ, बनाने को मैं एक घंटे की लेक्चर में 10 स्कीम भी कवर करा दूंगा, बात वही पड़ेगी, लेकिन ये छोटी छोटी स्कीम्स बना रहा हूं, उससे क्या होगा, एक तो आपको अगर कोई पर्टिकुलर स्कीम रिवाइज करनी होगी ना, इमीडिएटली वो वाला वीडियो खोला और स्कीम रिवाइज हो गई, ठीक है। और इसके अंदर क्या होगा ना, जैसे ब्रेक पीरियड में हो, अभी सेल्फ स्टडी से ब्रेक लिया तो चलो 5 मिनट एक स्कीम देख ली, वो वाली चीज हो जाएगी। ओके, टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर सकते हो, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहां पर कोई भी डाउट पूछ सकते हो, व्हाट्सएप कर सकते हो, मेल कर सकते हो। पीडीएफ फाइल्स का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, बट EPFO से रिलेटेड या apfc से रिलेटेड जो भी, अ, वीडियोस हैं उनकी जो पीडीएफ है दे आर पेड, सिर्फ 99 रुपीज है। 99 रुपीज में कुछ ऐसा नहीं है कि पैसा कमाना है, 99 रुपीज इज जस्ट कि यूपीएससी का एग्जाम जो बच्चे देंगे वो सीरियस होने चाहिए, और इसीलिए ये पीडीएफ रेट इनके लिए सेट किया गया है। ओके, चलिए मिलेंगे नेक्स्ट लेक्चर में, till then take care and bye.